माध्य प्रदेश के इंदोर में पत्रकारों से मुखातिब हुए भाजपा के रास्टीव सचिव केलास विजेवर्गी ने भाजपा कार्यकाल पर प्रसवारता की मोधी कारेकाल को लेकर विजेवर्गी बोले कि जनता ने मोधी जी को देश का नेता बनाया है लेकिन अपनी कारेशेली से वो वीश्वम में नेता बने है विजेवर्गी ने भाटपा ने जो निर्णे लिये हैं उसे देश हित में बताया है उसे मुद्ध करने का काम हमारे देश के ब्रधान मंत्री ने सहासिक निरनाई लेकर हुए बिना बोर्ट की चिंता किये हुए महिलाओं को वो संबल प्रदान किये वो ताकर प्रदान किये और तीन तलाग प्रठा का बिल सुप्रिम पोर्ट पर लाकर तीन तलाग प्रथा को इस देश में समात कर देए भारत पहला देश में हमसे लगा हुआ पाकिस्तान में तीन तलाग ने बहुत सारे इस्लामिक राश्टर से यहां पर तीन तलाग प्रथा को समात कर देए इस देश की एकता और अखंटा के लिए किसी राजनितिक दल का पहला बलिदान था और धारा 370 के खिलाफ या अंदोलन था जहां हुए बलिदान मुकर जी वो कश्मीर हमारा है वो कश्मीर हमारा है वो सारा का सारा है हम बहुत छोटे थे हमें पता नहीं था धारा 370 क्या है डॉक्टर शामा दसल मुकर जी कौन है पर जब बोश समाला तो लगा कि धारा 370 इस देश के अंदर जो सभिधान है पेटीस एंग यह हटना बड़ा मुश्किल है हमारे जैसे कारे करता हूं का लगता था और मुझे कहते हुए यह बहुत गर्व है कि इस देश से मोदी जी के नेत्रतु में ग्रह मंत्री अमिश्याह जी की चानक के निती के कारें एक दिन में धारा 370 हट गई मैं उसका प्रत्यक्ष दर्शी था मैं जोभाय के शाली हुटी में पार्ल्लेमेंट में था इस देश में बहुत गर्व है कि इस देश में बहुत सारी विचार भारा हैं पर आजादी के बाद सबसे ज़्यादा इस देश में नेत्रत को यदि किसी एक राजनेतिक दल का रहा तो वह कांडेस का रहा समय समय पर अन्यदल अपनी लाभानी को देखते हुए पर मुझे आज ये कहते हुए गर्व है कि भारती जन्ता पार्टी के नेत्रत उन्हें हमेशा जब देश के संबंद में कोई भी निर्णे लिया है तो उसमें देश हित को दिहान में रखा है पुरसी हित को दिहान में नहीं रखा है जो भी निर्णे हो और इसलिए देश की स्वतंत्रता के बात से जब भी कॉंग्रेस के नेत्रतों ने एसा को इन रणे लिया जो देश को देश के लिए हितकारी नहीं है तो भारती जन्शन के रूप में उस समय एक बहुत छोटी पार्टी थी पर एक बड़ा अन्दुलन करके सारी देश की जन्ता का दिहाना करशित किया था हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी ना भूले